हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि CITS का रिज़ल्ट आ चुका है और जो ये बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं काउंसलिंग का कि सर अब क्या होगा, मेरा रिज़ल्ट तो आ चुका है। तो मैं बता दूं कि आप लोग की एक मिनिमम कट ऑफ होती है कि उस बेस पर आप लोगों का आपका एडमिशन होता है। तो मैं बता दूं कि आप लोगों को जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि general cut off 33, OBC cut off 23, 29 sorry, SC ST और जो फिजिकली हैंडीकैप होते हैं उनकी कट ऑफ होती है 20। तो जो हमारी कट ऑफ है इसी के अराउंड होने वाली है। जिन बच्चों के इससे कम नंबर है तो वो भूल जाए और जिनके ऊपर नंबर है तो काउंसलिंग ज़रूर करवाएं। यदि नंबर 33 जनरल के ऊपर है तो आप काउंसलिंग जरूर करवाएं और 29 के ऊपर है तो ओबीसी के हैं तो जरूर करवाएं और एससी एसटी के हैं तो 20 कराएं। राउंड ऑफ 33 है तो 32 हो सकता है, ठीक है, 29 28 हो सकता है, 20 है तो 19 हो सकता है, क्योंकि को-, कोरोना कोविड की वजह से हो सकता है कुछ परसेंटेज कम हो जाए, इनका जो कट ऑफ है एक या दो नंबर कम हो जाए, पर इसी के अप्रॉक्स आपकी रहने वाली है। और आगे के जो प्रोसीजर मैं बता दूं कि बच्चे पूछते हैं सर कितना रुपए लगेगा काउंसलिंग करवाने के लिए। आपको बता दें क्या लिखा हुआ है, the counselling fees is one thousand rupees which is non refundable, यानी कि जो एक हज़ार रुपये होगी वो क्या होगी, नॉन रिफंडेबल होगी, वो रिफंड नहीं की जाएगी, ठीक है। और यदि आपकी फ़ीस, यदि आपका एडमिशन हो जाता है तो एडजस्ट हो जाएगी, वो फीस आपकी क्या हो जाएगी, एडजस्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इस, इस, इसके अकॉर्डिंग आप लोगों को वन थाउजेंड रुपीज़ पे करना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखते हैं फेस ऑफ काउंसलिंग, काउंसलिंग कितने फेस में होगी मैं आपको बता दूं, फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड और मॉप अप राउंड होता है, ठीक है। तीन फेस, तीन फेज में आपकी क्या होगी, काउंसलिंग कराई जाएगी, ठीक है। जैसा कि आगे लिखा हुआ है कि आपका जो भी कोई सिलेक्शन होगा तो हो, जो हो जाने के बाद पेमेंट फीस कर देंगे, उसके बाद फर्स्ट राउंड आएगा, उसके बाद प्रोविजनल एडमिशन होने हो जाएगा। उसके बाद क्या हुआ कि आपको कौन कौन से सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है, क्योंकि बच्चे लोगों के कई सारे क्वेश्चन थे, सर सर्टिफिकेट क्या लगाने हैं, सर्टिफिकेट कौन से सर्टिफिकेट लगाएंगे, क्या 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 हमें डॉक्यूमेंट ले जाने हैं। तो मैं बता दूं आपके पास यदि हाई स्कूल का हो तो मार्कशीट और आप उसकी जो भी सनद होती है हाई स्कूल या हाई स्कूल की मार्कशीट या हाई स्कूल की आपकी सर्टिफिकेट होता है वो ले जाइए। इंटर का यदि आपके पास है तो इंटर के दोनों ले जाइए। तो यहाँ पर लिखा होगा आप पहले काउंसलिंग फीस पेमेंट जो देंगे उसका जो एक, एक, एक रिसिप्ट, रिसिप्ट होगी वो भी आप ले जाइएगा, क्योंकि आप वन थाउजेंड रुपीज़ आप पे करेंगे उसकी भी रिसिप्ट आप ले जाइएगा। हाँ हमने रिसिप्ट हमने उसे जनरेट की कंप्यूटर से, वो भी ले लीजिएगा। एकेडमिक सर्टिफिकेट यदि कक्षा आठ पास किया हुआ या ट्वेल्थ पास किया हुआ या टेंथ पास किया हुआ है उसके सर्टिफिकेट आप ले जाइएगा। उसके बाद मार्क स्टेटमेंट ऑफ सर्टिफिकेट और फॉर कंप्लीटिंग ITI डिग्री, यानी कि क्या होगा जो ITI के जो आप सर्टिफिकेट होंगे वो भी ले जाएंगे, क्योंकि उसमें यदि डिजिटल साइंस बहुत, बहुत बच्चों की नहीं होते हैं तो वो करवा लीजिएगा, तो ITI का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और कास्ट सर्टिफिकेट हो, जो भी कास्ट आप बिलोंग करते हैं, EWS यदि आपके पास है तो इकोनॉमिकल जो वीकर सेक्शन है उनका सर्टिफिकेट होना चाहिए, और PWD ठीक है ना, ये सर्टिफिकेट हो, और एक्स सर्विस मैन है तो ये हो। और एक वो बेटा, बेटा आप लोगों को पता नहीं है कि जो भी आप जहाँ से निवास करते हैं उसका निवास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, ठीक है। निवास मतलब कि रेसिडेंशियल प्रूफ भी आपका होना चाहिए कि आप, आप इंडियन हैं और आप इस स्टेट के बिलोंग करती हैं, ये भी चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ चलेंगी। तो आप जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, दो चीज़ मैंने बताई, कट ऑफ बताई मैंने आप लोगों को और मैंने सर्टिफिकेट के बारे में बताया, ठीक है। कट ऑफ कितनी आएगी मैंने आपको बता दिया और सर्टिफिकेट क्या क्या जरूरत पड़ेगी ये मैंने आपको बता दिया है। और आगे जो भी कुछ क्वेरी होगी आप मुझसे जरूर पूछेंगे। मेरा mobile number seven three one eight one six zero eight zero eight, आप मुझे कभी भी किसी समय मुझे कॉल कर सकते हैं, रात के बारह बजे भी, सुबह के बारह बजे भी, किसी समय मुझे कॉल कर सकते हैं। मैं अटेंड जरूर करूँगा, को आपसे बातचीत कर, करूँगा और आपको आपकी क्वेरी को अब मैं जरूर हल करने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।